कि यहां पर क्षीर बैस्ट सब्सक्राइब करें और प्रबालं मैं और कैसे उसको सोलű करेंगे इस वीडियो आज आप लोग लिए बहुत होने वाली है सुर्ण करें इसकिप ना करें वीडियो कर अच्छे लगे तो जरूर लाइक करतें चलने को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके और पर स्लैक करतें अपने दोस्तों को साथ भी शेर करें क्या पता उन्हें भी इसकी जरूरत हो तो दोस्तों मैं जहां पर अभी या आपका कोई सब्सक्राइब हो तो यह हमारे सामने एर कुल्ट चले रहे उसमें कंडेंसर मैक्रोजेनल लगे हुए है और इसमें क्या रहे है हाई सूपर ही तो नदिक में मैं आप लोगों को लाके दिखाता हूं कि हाई सूपर ही अलाराम कैसे हम लोग चेक करते हैं उस हर सिस्टम का पासवर्ड अलग-अलग हो सकते हैं अभी फिलाल जो मेरे हैं वो में ढाल रहा हूं यह मैंने इसका पासवर्ड अलडिया अभी इसको यह खुल गया सब्सक्राइब और नदिक से दिखाए यह इसका सिस्टम खुल गया है यहां पे हमने क्या करना है यहां पे तेडिए इसकी आ रही है यह पर रही है अ으ram यह से करेंगे और यहां पे प्रसकेशन कर으uben क्या में तो जो यह वहीं से रिलेटेड है इसलिए हमने इसको अभी खोला है तो आप जानते हैं सक्षन टंप्रेचर का सक्षन जो सूपर हीट का जो में प्राबलम कहां से शुरू होता है कहां से खतम होता है वो मैं बताता हूं जो हमारे कंप्रेचर पेज सक्षन पेज जो टंप्रेचर आ रहा है चाहिए किसी भी कोई सबी रेफिजरेंट हो पिला लिए और 1341 एसे उसमें जो शक्षन है ना सक्षन तो सक्षन सूपर हीट को डिटेक करता है तो आप लोगों को मैंने वीडियो बनाया था कि सूपर हीट का अलारम आएगा और अगर लोगों कर रहा है तो इसमें लोगों को सबसे पहले हम लोगों क्या देखना है गैस गैस का प्रेशा चेक करना है बंध हालत में और चालू हालत में गैस सही है या नहीं है अगर गैस सही है तो उसके बाद हमने कौन सा इस्टेप लेना है अगर हाई सूपर हीट का अलार हमारा है तो उसमें हम लोगों को देखना है कि हाई सूपर हीट क्यों हो रहा है द अगर पोई हमारे तो यहां से तो यहां पर आगर यहां पर यहां से रावाइगा और अगर फ़ारेश कम होगी या जाधा होगी तो यहां परा गीला होगा लिकूट आएगा तो उसमें low superheat का alarm आएगा तो उसमें भी हम लोग को gas चेक करना है और उसके बाद क्या करना है कभी-कभी न एवापरेटर ब्लॉक होता है तो भी low superheat का है क्योंकि water या air circulation जब नहीं होगा तो वहाँ पे pulling ज़ादा होगी तो low superheat का alarm आएगा उसके बाद आप लोग चेक करेंगे तो sensor अगर वो भी सही है तो sensor का issue हो सकता है section temperature sensor अभी ये क्या लाम दिखा रहा है low section temperature इसका मतलब ये कुछ ना कुछ वहीं से related है अभी हम लोग उसको check करके विल्कुल verify करेंगे और उसको tick करेंगे और ये हमारा section 9 है यहां पे तो आप लोगों को समझ मैं रहा होगा तो अभी जो है हम लोगों ने sensor इसका already change कर दिया है जब इसमें high superheat का alarm आ रहा था तो sensor जब change किया तो अभी आ रहा है क्या low section temperature low section temperature के लिए अभी हम लोग gas पे जाएंगे और gas का proper आप लोगों को बहुत अच्छे से मैं समझा पाया होगा और वीडियो आप लोगो कैसी लगी कमेंट करेंगे लाइक करेंगे शेयर करेंगे उतना मुझे अच्छे खुशी मिलेगी और आप लोग लिए में और अच्छे वीडियो पनाता रहूंगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल नोटिफेकेशन पर क्लिकर करें आपने दोस्तार भी शेयर करें चाहे तो आप वाटसाइप पेस्बू आप लिए बाइ